गुड मॉर्निंग, सुप्रभात, वंदे मातरम, जय श्री कृष्ण, जय सतनाम। संगवारी हो, छत्तीसगढ़ शिक्षक भर्ती की तैयारी आप मन ला हमन करवावत हन। हमन जम्मो विषय मन ला एक एक करके आप मन के सामने वीडियो के माध्यम ले बताथन। और हमर जो सामान्य ज्ञान के वीडियो है जेमा छः वीडियो अपलोड हो चुके हैं, आज के जो वीडियो है हमर सातवां वीडियो है संगवारी हो। तो जो भी साथी नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, लाइक करेंगे, अपने मित्रों तक शेयर जरूर करेंगे ताकि उन मित्रों तक भी हमारा वीडियो पहुंचे जो कि आर्थिक स्थिति के अभाव में, पैसे के अभाव में जो किसी भी अन्य कोचिंग क्लास चाहे ऑनलाइन हो या ऑफलाइन हो फीस के माध्यम से नहीं पढ़ सकते, उनके लिए ही हमने ऐसे क्लासेस चलाते हैं हम। इसलिए आप ऐसे क्लासेस का बिल्कुल उपयोग करें। तो आइए साथियों, आज हम आज की जो क्लास है उसमें चर्चा करने वाले हैं सामान्य ज्ञान से जुड़ी क्लास नंबर सात है, भारत में परमाणु ऊर्जा एवं फिल्म जगत के बारे में आज के इस सेशन में जानकारी देखेंगे। तो भारत में जो परमाणु ऊर्जा है और फिल्म जगत की जानकारी की जब हम बात करते हैं तो परमाणु ऊर्जा, भाई भारत में परमाणु जो ऊर्जा है, ठीक है, तो यहाँ कहाँ कहाँ से ये परमाणु जो एनर्जी है वो होता है। तो देखिए, डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा एक परमाणु रिसर्च केंद्र है, आप सभी साथी इसको जानते हैं, जिसे भाभा परमाणु रिसर्च केंद्र भी कहा जाता है, है ना भाई। तो ये भारत के परमाणु कार्यक्रम के जनक, ठीक है, यह रिसर्च केंद्र भी है और यह एक जनक भी है, इसी के नाम से जो रिसर्च केंद्र है उनका नाम खुला हुआ है, ठीक है। तो डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा ये कौन है? आपका एक जनक है परमाणु कार्यक्रम के, ठीक है, आप इसको याद रखेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट है भाई। उसके बाद अगली बिंदु है Tata industry of fundamental research Mumbai. तो टाटा इंस्ट्री इंस्टीट्यूट है ये, ठीक है। तो Tata institute of fundamental research Mumbai, जिसकी स्थापना 1945 में हुई थी, याद रखेंगे। परमाणु ऊर्जा आयोग एईसी, तो परमाणु ऊर्जा आयोग की स्थापना 1948 में हुई थी, इसको भी आप याद रखेंगे। उसके बाद में हमारा आता है साथियों, देखिए साहा परमाणु भौतिकी संस्थान। अब साहा परमाणु भौतिकी संस्थान कोलकाता में है। परमाणु ऊर्जा विभाग, अब परमाणु जो ऊर्जा डिपार्टमेंट है, ठीक है, तो ये कहां पर, ये जो है उन्नीस सौ चौवन में शुरू किया गया था।
अब एक नाम आपने सुना होगा जिसे कैट कहा जाता है। बहुत सारे साथी होंगे, कैट बार बार हमारे दिमाग में आता है, ये कैट क्या है, ठीक है। तो उच्च प्रौद्योगिकी केंद्र, ठीक है, सेंट्रल फॉर एडवांस्ड टेक्नोलॉजी, ये जो उच्च प्रौद्योगिकी जो केंद्र है वो उसे कैट बोलते हैं। तो यह इंदौर में है, इंदौर के सुख निवास। और इंदौर कौन से राज्य के अंतर्गत आता है? तो आपका मध्य प्रदेश में आता है, ठीक है। तो उच्च प्रौद्योगिकी केंद्र इंदौर में है जो कि मध्य प्रदेश में आता है। आप इनको भी एक बार अच्छे से एनालिसिस कर लेंगे, ठीक है। <coughs> मोस्ट इंपॉर्टेंट चीजों को ही हम लेके चल रहे हैं साथियों, ज्यादा एक्स्ट्रा नहीं पढ़ रहे हैं, क्योंकि 10 नंबर के जनरल नॉलेज में हम ज़्यादा कुछ पढ़ेंगे तो हमारे लिए बर्डन हो जाएगा। सो ज़्यादा हम स्टडी नहीं करेंगे इस पर, जो चीज़ें इंपॉर्टेंट है हम उसी पर डिस्कशन करेंगे, ठीक है। अब भाभा के परमाणु विद्युत गृह, एटॉमिक पावर प्लांट जिसे बोलते हैं, तो भारत के परमाणु विद्युत गृह, अब देखो यहाँ पर भारत के परमाणु विद्युत गृह कहाँ कहाँ है, एटॉमिक जो प्लांट है, तारापुर नाम सुना होगा आपने, जो कि उन्नीस सौ उनहत्तर में स्थापित किया गया है, मुंबई में है। यह भारत के प्रथम है, ठीक है, अमेरिका के सहयोग से निर्मित किया गया है तारापुर जो परमाणु विद्युत गृह, जो भारत के प्रथम परमाणु विद्युत गृह है जो अमेरिका के सहयोग से स्थापित किया गया है। अब राणा प्रताप सागर जो कि रावत भाटा कोटा राजस्थान में है, ठीक है, रावत भाटा कोटा राजस्थान में है राणा प्रताप सागर, और ये जो है कनाडा के सहयोग से स्थापित किया गया है। उसके बाद आता है साथियों आपका कल्पक्कम परमाणु विद्युत गृह। अब ये जो कल्पक्कम परमाणु विद्युत गृह है ये तमिलनाडु के कहना चाहिए राज्य में स्थित है, ठीक है। यह प्रथम स्वदेशी परमाणु विद्युत गृह है जो कि तमिलनाडु में स्थित है। अब नरौरा है जो कि उत्तर प्रदेश में है, काकरापारा है गुजरात में स्थित है, ठीक है। <coughs> ये सब छोटे छोटे बहुत सारे परमाणु गृह है। देखो कैगा परमाणु विद्युत संयंत्र जो कि नवीनतम है, साथ ये नया है, कर्नाटक में है, ठीक है। तो यह देश का ग्यारहवां नाभिकीय विद्युत संयंत्र है, आप इसको भी याद रखेंगे। बहुत सारे आपको नए नए नाम सुनने को मिलेंगे, लेकिन इंपॉर्टेंट चीजें हैं इसलिए हम बता रहे हैं इन सब चीजों को। कुदनकुल्लम, कुदनकुल्लम तमिलनाडु में है जो कि रूस की सहायता से स्थापित किया गया है, ठीक है। तो ये परमाणु संयंत्र केंद्र है। अब देखो इसमें परमाणु रिएक्टर जिसे एटॉमिक रिएक्टर के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। अब परमाणु रिएक्टर क्या है उसको भी आप एक बार देखो। देखो तो इसमें अनेकों परमाणु रिएक्टर्स हैं, उनके नाम की हम बात करते हैं, जैसे अप्सरा हो गया, साइरस, कामिनी। तो अप्सरा देखो क्या है, भारत का प्रथम स्वनिर्मित रिएक्टर है अप्सरा। यहां से क्वेश्चन कैसे बनता है मैं आपको बता दूं, इनमें से कौन भारत के परमाणु रिएक्टर नहीं है? अप्सरा, साइरस, कामिनी, और कुछ भी और दे देगा। भाई चार ऑप्शन में एक तो बताना है जो नहीं है, तो बता लोगे ना ये सब चीजें, ठीक है। तो अब आपको चार में से एक बताना है, तो मेरे ख्याल से आसानी हो सकती है। तो अप्सरा क्या है? भारत के प्रथम स्वनिर्मित रिएक्टर है, ठीक है। इसमें देखो साइरस, जर्लिना, पूर्णिमा, ध्रुव सभी इसमें आते हैं। एक कामनी भी है जो कलपक्कम में स्थित है, ठीक है। अब भारी जल संयंत्र में भी बहुत सारे चीजें आते हैं। इसमें भारी जल संयंत्र में नांगल, तुतीकोरिन, कतचर, ट्राम्बे, कलपक्कम, हजीरा, थाल, कोटा राजस्थान में जो भी है, है ना भाई। <coughs> तो ये चीजें इंपॉर्टेंट नहीं है, इसलिए हम इस पर ज्यादा फोकस नहीं कर रहे हैं, ठीक है। चलिए अभी हम इस पे देखते हैं भारत के जो फिल्म जगत है। आप सभी देखेंगे साथियों कि फिल्म जगत से आपके जो प्रश्न है वो पूछे जाते हैं अक्सर, है ना भाई। अभी मैं इसमें देखो करंट की मैं बात नहीं कर रहा हूं, लेकिन आपको करंट में भी याद रखना पड़ेगा। जैसे अभी ऑस्कर अवार्ड आ, मिला हुआ है, ठीक है ना भाई, ऑस्कर के लिए नॉमिनेट हुए हैं। एक तो आ, वो है आपका आर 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 वाला, और अपना यहाँ एक वो अनुपम खेर की जो मूवी आई थी ना अभी, आ, उसको भी ऑस्कर मिला हुआ है, ठीक है। तो आप आ, उन सब मूवीज़ को भी एक बार अच्छे से एनालिसिस करेंगे, किसको किसको ऑस्कर मिला हुआ है, क्या है, क्योंकि फिल्म जगत की जब हम बात करते हैं तो करंट क्वेश्चंस ज़्यादा पूछे जाते हैं। सर्वप्रथम अठारह सौ छियानवे में लुमियर बंधुओं की फिल्म का मुंबई के वॉटसन होटल में प्रदर्शन हुआ था, ठीक है। लुमियर बंधु <coughs> सर्वप्रथम यहाँ बात हो रही है, तो अठारह सौ छियानवे में लुमियर बंधुओं की जो मूवी है उनका जो है वॉटसन होटल में प्रदर्शन हुआ था, ठीक है। उसके बाद देखिए 1912-13 में प्रथम जो कथा चित्र है, ठीक है, सबसे पहले जो कथा चित्र बना फी, फीचर फिल्म, ठीक है, तो ये कथा पुंडलिक, ये मूवी बनी थी। अब अपने देश में सबसे पहले क्या मूवी बनी है, ये क्वेश्चन लगातार कई कई बार विभिन्न परीक्षाओं में आ चुके हैं भाई। तो प्रथम स्वदेशी फिल्म क्या है हमारे देश का, तो राजा हरिश्चंद्र है, जो कि 1913 में बना था, याद रखेंगे इस बात को। प्रथम मूवी राजा हरिश्चंद्र की मूवी है जो कि 1913 में बना हुआ है, ठीक है। प्रथम मूवी राजा हरिश्चंद्र की मूवी है जो कि 1913 में बना हुआ है। इसके जो निर्देशक है गोविंद धुंडीराज, ठीक है। गोविंद धुंडीराज राजा हरिश्चंद्र के लेखक है, जिनको दादा साहब फाल्के पुरस्कार से भी नवाजा जा चुका है।
ठीक है, अब देखो प्रथम सवाक फिल्म, ठीक है, अब प्रथम सवाक, सवाक फिल्म का कहने से तात्पर्य है टॉकी। देखो भाई, जब राजा हरिश्चंद्र की जब मूवी आई ना, तो उसमें केवल चित्र दिखता था, उसमें आवाजें नहीं होती थी। <clears throat> ठीक है, उसके बाद प्रथम फिर बोलने वाली फिल्म आई जिसे आलम आरा कहा गया। ठीक है, ये आलम आरा एक बोलने वाली फिल्म है जो कि 1931 में बनी, जिसके डायरेक्टर हैं आर्देशिर ईरानी। ठीक है, तो ये तो है फिल्म जगत की इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं साथियों, इसलिए हमें, अ, फिल्म जगत की, अ, कुछ महत्वपूर्ण बिंदुओं को आप सभी को बताना पड़ रहा है। ठीक है, तो आप लोग बिल्कुल ये फिल्म जगत को अच्छे से एक बार एनालिसिस कर लेंगे, क्योंकि फिल्म जगत से क्वेश्चंस आपके एग्जाम में बनते हैं भाई। ठीक है ना। अ, इसके बाद देख लो भैया, फिल्म जगत की ही हम जब चर्चा कर रहे हैं, ठीक है, तो इसमें देखो प्रथम सिनेमा स्कोप फिल्म है, तो सिनेमा स्कोप जो मूवी आई है कागज के फूल। ठीक है, भानु अथैया भारत की प्रथम ऑस्कर पुरस्कार विजेता है। सबसे पहले ऑस्कर पुरस्कार विजेता कौन है बोलेंगे, अगर हमारे देश की बात की जाए तो भानु अथैया सबसे प्रथम ऑस्कर पुरस्कार विजेता है, जो कि फिल्म गांधी के ड्रेस के डिजाइन करने के लिए उसको इस ऑस्कर अवार्ड से नॉमिनेट किया गया, नवाजा गया है। ठीक है, उसके बाद में आई है सत्यजीत रे। तो भारत के प्रथम लाइफ टाइम अचीवमेंट ऑस्कर विजेता है सत्यजीत रे। ठीक है, प्रथम भारतीय फिल्मकार हैं जिन्हें भारत रत्न के अलंकृत किया गया। देखो, सर्वप्रथम सत्यजीत रे को ही भारत रत्न से भी पुरस्कृत किया गया है और ये ऑस्कर विजेता भी हैं। लेकिन सर्वप्रथम ऑस्कर विजेता के जब नाम की बारी आती है, नाम की बात आती है, तो भानु अथैया को सर्वप्रथम ऑस्कर दिया गया था। तो आप इनको भी याद रखेंगे अच्छे से। ठीक है, चलिए इसके बाद में साथियों भारत के प्रमुख पर्व की हम बात करें, तिहार आप सबो झन जानथा, सबो संगवारी मन ला तिहार बार के बारे में पता है। जैसे हमारे छत्तीसगढ़ में तीजा पोरा हो, होली तो राष्ट्रीय त्यौहार है संगवारी हो, है ना भाई, भारत के प्रमुख पर्व है। लेकिन जब हमन छत्तीसगढ़ के बात करथन तो गेड़ी चढ़े वाला तिहार आथे, छेरछेरा के तिहार आथे, छोटे छोटे कई ठन तिहार आथे ना भाई। तो ये सब तिहार अपन राज्य के तिहार है, ठीक है। लेकिन जो भारत के तिहार है जैसे होली हो गए, दिवाली हो गए, ये मन भारतीय तिहार है, हाँ ना भाई। तो उसने और बहुत सारे ऐसे ऐसे तिहार है जे हा हमर भारत देश में भी फेमस है। आवो हमन वही तिहार के बारे में एक एक करके जानथन और समझथन, ठीक है। काबर के तिहार बार के बारे में भी प्रश्न आप मन के परीक्षा में पूछे जाते। तो देखो ओणम, अब ये केरल में राजा बलि की वापसी की खुशी में ये ओणम का जो तिहार है वो मनाया जाता है भाई, ठीक है। केरल में मनाए जाते ओणम के तिहार है, जो राजा बलि है जब वापस आइस ओकरे खुशी में ये जो त्यौहार है ओला मनाए जाते हैं। पोंगल, अब पोंगल जो कि तमिलनाडु में मनाया जाता है और ये जो पोंगल का तिहार है ना वो मकर संक्रांति में मनाया जाता है संगवारी हो, ठीक है। क्रिसमस ला तो आप सबे जन जानथा, ईसा मसीह के जन्म 25 दिसंबर के हो रही से कही के क्रिसमस के तिहार मनाए जाते। गुड फ्राइडे ला भी जानथा, तो ईसा मसीह ला सूली में चढ़ाए रही से वही नाम से ओला गुड फ्राइडे के नाम से मनाया जाते, ठीक है। अब ईस्टर, तो ईसा मसीह के पूर्व जन्म जब होई से ओकरे नाम से ईस्टर के तिहार मनाए जाते हैं, जो कि ईसाई मन के प्रमुख त्योहारों में से एक ये सब तिहार मन, ठीक है ना। ओकर बाद में आते नवरोज। अब देखो पारसियों द्वारा नव वर्ष उत्सव जो मनाए जाते बोला नवरोज बोलते। अब ईद मिलादुन नबी, अब ईद मिलादुन नबी जो कि, अ, मुसलमान जो भाई है, मुसलमान भाई बहनों द्वारा ये ला मनाए जाते, ठीक है। हजरत मोहम्मद साहब के जन्मदिन है, वो मन के कहना चाहिए, अ, ईश्वर है भगवान जो भी बोले, हजरत मोहम्मद पैगंबर जिला बोलते, तो ओकरे जन्म दिवस के अवसर में ये जो ईद मिलादुन नबी मनाया जाते है, ठीक है। उसके बाद में आपका एक आता है साथियों ईद उल फितर, ठीक है, ईद उल फितर। अब ये जो ईद उल फितर है तो ईद उल फितर कब मनाया जाता है, तो ईद के नाम से प्रसिद्ध मुसलमानों के सबसे बड़ा त्यौहार है, जो कि रमजान के महीने में एक महीना लगातार उपवास रहा जाता है इसमें, ठीक है। ईद उल फितर में एक माह तक उपवास रहते हैं और मनाया जाता है, ठीक है। तो इस तरह से ये जो फेस्टिवल है मनाया जाता है, ठीक है साथियों। सब तो रहा भारत के परमाणु ऊर्जा की जानकारी, साथ ही साथ फिल्म जगत की जानकारी। इसमें हमने केवल उन्हीं, अ, बिंदुओं को चर्चा किया है, उन्हीं बिंदुओं को लेकर चले हैं जो कि आपके एग्ज़ाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण हैं। अभी वर्तमान में जो करंट में हुए हैं ये तो आपकी जिम्मेदारी है साथियों कि आप प्रतिदिन न्यूज़पेपर के माध्यम से हो या समाचार पत्र पत्रिकाओं के माध्यम से हो, जिस भी माध्यम से हो, आपको चाहे वह आप, अ, इंटरनेट के माध्यम से हो, जहाँ से भी आपको करंट की जानकारी मिलती है, ठीक है, आप उनसे निरंतर अपडेट रहें, क्योंकि आप सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं और एक गवर्नमेंट सर्विस की जो तैयारी करने वाला कैंडिडेट हमेशा वो अपडेट रहना पड़ता है, चाहे वो न्यूज़पेपर पढ़े, प्रतिदिन न्यूज़पेपर पढ़े, न्यूज़ देखे प्रतिदिन। इस तरह से यदि आप अपडेट रहोगे तो कुछ क्वेश्चंस ऐसे भी होते हैं जो आपके अपडेट रहने से ही सॉल्व हो जाते हैं। तो आज की सेशन में हम बस यही दो बिंदुओं पर, यही दो टॉपिक पर चर्चा किया है। और कल की सेशन में फिर से आप सभी से मुलाकात होगी इसी वक्त प्रातः नौ बजे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए साथियों, जय हिंद।